दोस्तों आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो बारबाडोस टी टेन की जो मैच है TIT versus WAR के बीच, यानी टाइटन्स वर्सेस वॉरियर्स के बीच के मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स में आपको दिखाने वाला हूँ। जैसे कि आपको मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, आप दो तरीके से टीम बना सकते हैं। एक तो नीचे सीधे क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिलता है, वहाँ से जाके आप टीम क्रिएट कर सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका है माई टीम पर जाके आप क्रिएटर टीम पर क्लिक करते हैं तो आपको मल्टीपल टीम क्रिएट करने में थोड़ी आसानी हो जाती है। तो दोस्तों मैं उसी तरह से तीन टीम वहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक करके आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं तीनों कीपर प्लेइंग इलेवन में शामिल है, एल बाउचर और आर क्लार्क ने थोड़ा परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर किया, लेकिन यहाँ पे एटमबर्ग की बात करें तो इनके एक ही मैच हुई है तो इसीलिए इनका परफॉर्मेंस थोड़ा कम लग रहा है। तो अभी हम आर क्लार्क के साथ ही जाएंगे। बाकी बैटिंग की बात करें तो जेड मैक मैकिज को इस टीम में मैं लूँगा, के होप को लूँगा, के स्मिथ को लूँगा, जे ग्लिक्स को इस टीम में लूँगा और डब्ल्यू वॉरेल को इस टीम में लूंगा। तो पांच ऐसे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में चूज़ किया है जिनका परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा, मतलब अच्छा कहूँगा, कि, किसका अच्छा भी रहा है, किस किस का पिछले कुछ मैचेस में ठीक ठाक रहा है। तो अच्छे जिन्होंने अभी तक अच्छा किया है उन सबको मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। पांच बल्लेबाज लेने के बाद मेरे पास ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं बचे थे, तो दो ही ऑलराउंडर मैं यहाँ पर लूँगा, जो कि जे कार्टर को ऑफकोर्स लेना ही है और एन यंग को भी हमें हर टीम में करीब करीब लेना ही होगा। तो इस तरह से दो ही ऑलराउंडर मैं यहाँ पर ले सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं पांच बल्लेबाजों को चूज़ कर चुका हूँ। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे आर साइमंड्स को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, सी होल्डर को भी इस टीम में मैं ले रहा हूँ और तीसरे जो है डी सेल्स को भी इस टीम में मैं शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज मैं यहाँ पर चूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों आपको बता दूं कि हर जगह पे और भी आपके पास काफ़ी ऑप्शंस है, तो ये टीम तो अच्छी बनने वाली, लेकिन अगली दो टीमें भी मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो भी काफ़ी अच्छी बनने वाली। तो अभी फ़िलहाल इस इस टीम की बात करें तो इसके लिए हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किससे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑफकोर्स काफ़ी ज़्यादा लोगों ने जे कार्टर को कैप्टन बनाया, क्यों ना बनाया, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, कंसिस्टेंसी काफ़ी खतरनाक रही है। तो वही मैं इस टीम का वाइस कैप्टन होल्डर को चूज़ कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस इनका भी रहा है। चलिए दोस्तों एक बार फिर से टीम प्रीव्यू जरूर कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पर कीपिंग में क्लार्क को लिया है। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो के होप है मेरे पास, जे मैकिंग्स को लिया है, जे ग्लिक्स को ले रहा हूँ, के स्मिथ को ले रहा हूँ, आर वॉरेल को ले रहा हूँ। पांच बल्लेबाज मैं इस टीम में ऑफकोर्स ले रहा हूँ दोस्तों। उसके बाद ऑलराउंडर में ऑफकोर्स दो ही ऑप्शन बचे थे, जे कार्टर और एन यंग, दोनों को हमें हर टीम में लेने की पूरी कोशिश करनी है दोस्तों। काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा इनका, तो इसीलिए इनको छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो आर साइमंड्स को लूँगा, उसके बाद सी होल्डर को लूँगा, डी सेल्स को भी इस टीम में शामिल करूंगा। तो कुल मिलाकर एक अच्छी खासी टीम बनी है और आज सभी अच्छे खासे प्लेयर हमने इस टीम में शामिल करने की पूरी कोशिश कर ली है, तो आपको इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है। अगर आप चाहे तो इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कीजिए कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद आप इस टीम को स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप एक ही लीग लगाते तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों एक और सजेशन ज़रूर दूंगा दोस्तों कि अगर आप मल्टीपल ग्रैंड लीग लगाएंगे तो आपको तीन दो दो तीन आप ग्रैंड लीग रहती है, जैसे 49 की एक रहती है, 33 की रहती है और एक रहती है, तो इस तरह से तीन अच्छी खासी लीग्स रहती है दोस्तों। आप सबसे बड़ी लीग को ही ग्रैंड लीग मानेंगे तो ये ठीक नहीं है। दो तीन रहती है दोस्तों, तो वहाँ पर तीनों में अगर आप ये टीम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ज़रूर जीत मिल सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। चलिए दोस्तों इस टीम के कैप्टन की बात करें तो जो कार्टर ऑफकोर्स इनको कैप्टन लगाना ज़रूरी है। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो भी हमें फ़ायदा है, नहीं भी करे तो भी हमें फ़ायदा है, क्योंकि दोस्तों 60% से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया और अगर ये फेल भी हो जाते तो हमें नुकसान नहीं होने वाला है। 60% लोग, काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जिनको नुकसान होने वाला है। इसके अलावा होल्डर को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है ये भी, अच्छे खासा इनका भी कंसिस्टेंसी रही है, तो आप ज़रूर इनके साथ जा सकते हैं, इनको अपनी टीम का वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अभी इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दूसरी टीम की बात करें तो मैं यहाँ पर थोड़े हटके टीम बनाने जा रहा हूँ, एल बाउचर को और यहाँ पे एटम बर्ग को, दोनों को इस टीम में शामिल कर लूँगा और आर क्लार्क को इस टीम से ड्रॉप करूँगा। जी हाँ दोस्तों, आर क्लार्क ऐसा नहीं है कि हर टीम अच्छे खेल, हर बार अच्छा खेलेंगे ही खेलेंगे, तो एक आध टीम में आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। इतना भी बढ़िया परफॉर्मेंस मतलब नहीं रहा है कि हर टीम में लेने के मतलब लेने लेना ही लेना है। बैटिंग पर चलते तो यहाँ पर ऑफकोर्स पांच बल्लेबाज थे, तीन ही रखूंगा मैं। जेड मैकेंजी को वापस ले रहा हूँ, के स्मिथ को ले रहा हूँ, जे ग्लिक्स को भी वापस ले रहा हूँ। इसके अलावा कोई और बल्लेबाज मैं इस टीम में नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं दो कीपर तो ले चुका हूँ और ऑलराउंडर में मैं हर बार दो ही लूँ ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ऑलराउंडर काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहते हैं। तो इस बार मैं तीन ऑलराउंडर सेलेक्ट करने वाला हूँ। ऑफकोर्स जे कार्टर और एन रंग एन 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 यंग तो रहने ही वाले हैं, लेकिन जे रॉबर्ट्स को मैं इस टीम में शामिल करूंगा। इनका भी परफॉर्मेंस इतना कुछ बुरा नहीं है कि आप इनको एक भी टीम मान एक भी टीम में ना ले, तो इसीलिए इनको मैं इस टीम में ज़रूर ले लूँगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करा कर दे सकूँ। तो इसके बाद गेंदबाजी पे बात गेंदबाजी की बात करें तो तीन गेंदबाज यहाँ पे मैं फिर से ले रहा हूँ। सी होल्डर को ऑफकोर्स लूँगा, इसके बाद डी डील्स सील्स सेल्स को भी लूँगा और आ, मार्कस को भी इस टीम में शामिल कर के मार्कस को इस टीम में शामिल करूँगा। पिछली टीम में नहीं शामिल कर पाया था, लेकिन इनका भी परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं है, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, तो ज़रूर आप इनको भी आ, इस टीम में मैं ज़रूर शामिल कर लूँगा। कुल मिला के हमारी दूसरी टीम भी काफ़ी बेहतरीन हो चुकी है। ऐसा नहीं कि पहली ज़्यादा बेटर थी, ये इतनी बेटर नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। पहली तो अच्छी थी ही थी, लेकिन ये उससे भी अच्छी है। तो यहाँ पे मैं और एक बात बताना चाहूँगा, गुड मतलब पेस के गेंदबाजी के लिए, मतलब फास्ट गेंदबाजी के लिए पिच थोड़ा अच्छा रहेगा। एवरेज की बात करें तो 94 रहेगा और बैलेंस पिच है, बैटिंग भी अच्छी हो सकती है, गेंदबाजी भी अच्छी हो सकती है। अभी हमें नेक्स्ट पर क्लिक करनी है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सके, या तो यहाँ पे एन यंग को मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ दोस्तों। देख सकते हैं फोर एक करीब करीब इकतालीस परसेंट लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं इनको कैप्टन बनाऊंगा। इसका रीज़न आगे आपको जरूर बताऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल वाइस कैप्टन की बात करें तो एन डी सेल्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। देख सकते हैं करीब करीब साढ़े चार परसेंट लोगों ने इनको भी वाइस कैप्टन बनाने, मतलब काफ़ी ज़्यादा नहीं है परसेंटेज, लेकिन फ़ायदेमंद साबित होने वाला है दोस्तों। प्रीव्यू एक बार कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे मैंने दो सरप्राइजिंग डिसीजन लिए यहाँ पर, एल बाउचर और आर एटम्बर को दोनों को इस टीम में लिया है और जो हमने पिछली टीम में कीपर लिया था उनको ड्रॉप कर दिया है। ये थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदा भी हो सकता है। उसके बाद जे मैकेंजी को ले रहा हूँ, जे ग्लिक्स को ले रहा हूँ, के स्मिथ को ले रहा हूँ, तीन बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले। पिछली टीम में मेरे पास जे कार्टर और एन यंग तो थे लेकिन ऑलराउंडर में, लेकिन इस बार जे रॉबर्ट्स को भी लूँगा दोस्तों। परफॉर्मेंस इतना भी बुरा नहीं है और प्लेयर भी काफ़ी अच्छे हैं, तो एक टीम में तो आप कम से कम इनको ले ही सकते हैं और काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं आपको ये प्लेयर। गेंदबाजी की बात करें तो सी होल्डर डी सेल्स तो है ही मेरे पास, लेकिन के मार्कस को मैं इस टीम में लूँगा, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और आपको ज़रूर अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बनी है, लेकिन थोड़ी रिस्की होने की वजह से मैं इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर है। फिर भी अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि करने की ज़रूरत है। चलिए दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया एन यंग को 41% करीब करीब लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं इनके साथ जाऊंगा एज अ कैप्टन। जी हाँ दोस्तों, आप सोच सकते हैं कि 41% लोगों ने अगर इनको वाइस कैप्टन बनाया तो ये बुरे नहीं है और परफॉर्मेंस भी इनका अभी तक इतना कुछ बुरा नहीं है, तो हो सकता है इनका परफॉर्मेंस आज ज़्यादा बेटर हो जाए। और आपने जो किया है वो कुछ ही लोगों ने किया तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इनकी वजह से, और यही पॉइंट रहने वाला है। इसी पॉइंट की वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग फिक्स करके आपको दे सकते हैं ये। तो इनके दम पे आपको ग्रैंड लीग जीतने का मौका मिल सकता है। वाइस कैप्टन की बात करें तो डी सेल्स को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। अच्छी गेंदबाजी की है अभी तक और आप, आप इनको वाइस कैप्टन बना के और भी आपको फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि इनको भी करीब करीब सिर्फ साढ़े पाँच परसेंट ही लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया था। तो चलिए दोस्तों इस टीम को भी फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर है। मल्टीपल्स ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दो तीन ग्रैंड लीग लगाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी टीम मैं दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है, जो आखिरी टीम है हमारी, जिसमें मैंने फिर से सी आर क्लार्क को ही लिया है, बाकी किसी और को नहीं लिया है। यानी ऑलरेडी मैंने सभी कीपर्स यहाँ पे यूज कर लिए अलग अलग टीमों में। बल्लेबाजी की बात करें तो जेड मैकेंजी को फिर से ले रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जे ग्लिक्स के साथ साथ यहाँ पे आर वॉरेल को इस टीम में शामिल करूंगा। इनको पिछली टीम में नहीं ले पाया था तो यहाँ पे मैं उनको ज़रूर शामिल कर लूँगा। अगर आप यहाँ पे जे ग्लिक्स की जगह पे अगर एच के होप को भी लेना चाहे तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा दोस्तों। फिर भी यहाँ पे मैं जे ग्लिक्स के साथ ही जाना चाहता हूँ। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार चार ऑलराउंडर लूँगा, थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ मैं यहाँ पर। जे कार्टर और एन यंग तो रहेंगे, लेकिन जे रॉबर्ट्स को भी इस टीम में मैं शामिल करने वाला हूँ और यहाँ पे जेड हार्वर्ड को भी इस टीम में मैं शामिल करने वाला हूँ। और लेकिन यहाँ पर गेंदबाजी में मेरे पास ज़्यादा गेंदबाजी नहीं है दोस्तों।
सिर्फ तीन ही गेंदबाज मैं यहाँ पर ले रहा हूँ। आर सेमंड्स को भी ले सक ले रहा हूँ, सी होल्डर को भी लूँगा और डी सेल्स को भी लूँगा। हाँ, यहाँ पे एक बात ज़रूर बताना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आप जे रॉबर्ट्स को ड्रॉप करते हैं, हालांकि हमने लास्ट मैच में इनको लास्ट टीम में इनको लिया था, तो यहाँ पे इनको आप ड्रॉप ज़रूर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके यहाँ पे आपके पास जे लॉर्ड को या फिर और ए मार्शल को, यहाँ पे दो ऑप्शन आपके पास है, या फिर के मार्कस को भी ऑलरेडी हम दे चुके हैं, एस मार्शल है, ये कुछ ऑप्शन है जिनको आप अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसी तरह से कुछ करते हैं, जे लॉर्ड्स या फिर हम ए मार्शल दोनों में से एक को ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे सेफ रहेगा जे लॉर्ड्स को लेना, और थोड़ा रिस्की, मतलब अगर रिस्क लेके अच्छा करना चाहते हैं तो ए मार्शल को भी ले सकते हैं। अभी हम मैं जे लॉर्ड्स को आपको लेके दिखा देता हूँ, तो ये भी अच्छे खासे हैं। तो चार गेंदबाज हमारे पास हो चुके हैं और बढ़िया गेंदबाजी हमारे पास हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं और भी अलग कर रहा हूँ, सी होल्डर को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, जो कि इनको करीब करीब साढ़े दस परसेंट ने परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। तो वही आर साइमंड्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, इनको दो परसेंट से भी कम लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया, या कैप्टन तो काफ़ी कम लोगों ने बनाया। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा रिस्क लेने वाला हूँ मैं, लेकिन फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। यहाँ पे क्लार्क को मैं ऑफकोर्स फिर से ले रहा हूँ। यहाँ पर बल्लेबाजी की बात करें जे मैकेंजी को भी से ले रहा हूँ, उसके बाद जे ग्लिक्स को ले रहा हूँ, आर वॉरेल को भी यहाँ पर ले रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर्स में जे कार्टर एन यंग तो है, लेकिन जेड हार्वर्ड को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो आर साइमन से मेरे पास सी होल्डर है, जे लॉर्ड है और डी सेल्स को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के सबसे ज़्यादा रिस्की है टीम, लेकिन आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा रिस्की होने के बावजूद सबसे ज़्यादा चांसेस है इस टीम के जीतने के। तो इसीलिए इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करें तो बेटर है। काफ़ी पैसे जाने के ही चांसेस ज़्यादा है स्मॉल लीग में, लेकिन ग्रैंड लीग में अगर ये हमने जो जो रिस्की चेंजेस किए हैं दोस्तों, वो अगर प्लेयर चल जाए तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, आज आपके पो बारह होने वाली है। तो इसीलिए इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, मल्टीपल्स ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। और एक ये टीम है दोस्तों, हाँ पैसे मतलब आ, हारने के चांसेस ज़्यादा है, लेकिन दोस्तों जो भी पाँच दस परसेंट अगर आप कहेंगे जीतने के चांसेस है, ये भी काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों, क्योंकि ये टीम ज़्यादा हटके बनाई है और हटके जो टीम बनाते हैं दोस्तों वही टीम ग्रैंड लीग जीतती है। तो इसीलिए इस तरह से मैंने थोड़ी रिस्की लेकिन फ़ायदेमंद टीम बनाई है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों गेंदबाजों को मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ किया है। सी होल्डर को कैप्टन और आर सेमंड्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया।
दोनों को काफ़ी कम लोगों ने एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ किया है। लेकिन दोस्तों इसी तरह से कीजिएगा, क्योंकि ये प्लेयर इतने बुरे नहीं हैं, इनका परफॉर्मेंस भी इतना बुरा नहीं है कि आप इनको कहीं पे भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बना नहीं सकते। उल्टा अगर आप बनाते और ये सच में अच्छा परफॉर्मेंस करते तो आपको ये ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ऐसा किया और थोड़ा हटके किया। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज़ करनी है और मल्टीपल्स ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में ये कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप चेंजेस भी कर सकते हैं। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर आपको लगता है सही नहीं है तो वहाँ पे भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, क्योंकि जो भी मैंने टीमें बनाई काफ़ी सोच समझ के बनाई है और इसीलिए ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद और गुड बाय।